हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल ग्रोइंग स्टडी में। आज अपन समझेंगे मध्य प्रदेश का नेशनल पार्क पेंच राष्ट्रीय उद्यान या पेंच नेशनल पार्क। ठीक है, इससे पहले अपन ने दो नेशनल पार्क फिनिश कर लिए, एक है कान्हा किसली और एक है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, तो mp gk की प्लेलिस्ट बना रखी है, लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, और Indian polity की सीरीज चल रही है उसकी भी लिंक मिल जाएगी, तो जाके देख लेना। ठीक है, तो आज अपन स्टार्ट करेंगे पेंच राष्ट्रीय उद्यान। तो समझो क्या है। ठीक है, तो यह नेशनल पार्क मुख्यतः कहाँ पर है। ठीक है, तो अपन नेशनल पार्क पढ़ रहे हैं तो उनकी पहले लोकेशन देखो, मतलब कहाँ पर है, किस जिले में है। ठीक है, सीधा सीधा क्वेश्चन बनता है और नॉलेज के लिए भी होना चाहिए कहाँ पर है। ठीक है, मैप में जाके देखो कहाँ पर है। तो ठीक, यह नेशनल पार्क मुख्यतः छिंदवाड़ा जिले में है। ठीक है, याद रखना छिंदवाड़ा जिले में। अभी अपन लोकेशन देखेंगे, लेकिन कुछ भाग सिवनी जिले में। ठीक है, तो जैसे ही कान्हा किसली था, ठीक है, मंडला बालाघाट में, तो मेनली कहाँ पर था वो मंडला में। ऐसे ही ये मेनली कहाँ पर है, छिंदवाड़ा में। तो ये याद रखना, जैसे एग्जाम में पूछा है दोनों ऑप्शन आ जाए, जैसे यहाँ पे छिंदवाड़ा और सिवनी, तो छिंदवाड़ा लगा के आना, क्योंकि जो ज़्यादा भाग है, जो ज़्यादा एरिया है वो छिंदवाड़ा में है, थोड़ा बहुत एरिया सिवनी में। ठीक है, ऐसे ही उसका कान्हा किसली का मंडला लगा के आना। ठीक, तो देखो, ठीक, छिंदवाड़ा जिले में। आगे देखो, इस उद्यान का नाम इससे गुजरने वाली पेंच नदी के नाम पर रख दिया गया है। ठीक है, तो पेंच रिवर भी मैंने पढ़ा दी, जो रिवर्स चल रही थी एमपी की। ठीक है, तो उसमें भी तो पेंच नदी के नाम पर इसका नाम रखा गया है, पेंच राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, लेकिन प्रेजेंट में इसका नाम क्या है, इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी पार्क। ठीक है, इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी पार्क, इसको याद रखना। ये पूछा जाता है कि किस नेशनल पार्क का नाम इंदिरा गांधी प्रिय, प्रियदर्शनी पार्क हो गया है। ठीक है, तो पेंच राष्ट्रीय उद्यान का हो गया। लेटेस्ट में नहीं हुआ है, ये सन 2002 में हुआ था, ये भी याद रखना, पूछा जाएगा। ठीक है, इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी पार्क 2002 में हुआ है, याद रखना। ठीक है, इसमें लिखा नहीं है बट नोट कर लेना, मैं बोल रहा हूँ 2002। ठीक, इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी पार्क। ठीक, आगे देखो, यह है 1975 में, यहाँ पे ये डेटा थोड़ा अभी गलत है। ठीक है, मैं बोल रहा हूँ उसको नोट कर लेना। 1975 और सत्तर छिहत्तर के आसपास क्या हुआ था, इसको अभ्यारण्य के रूप में बना दिया था। ठीक है, अभ्यारण्य बना दिया था, राष्ट्रीय उद्यान नहीं बना था, ये नेशनल पार्क नहीं बना था। ठीक है, तो नेशनल पार्क अपन समझ रहे हैं, राष्ट्रीय उद्यान कब बना ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है अब। ठीक है, नेशनल पार्क कब बना ये इम्पोर्टेंट है। ठीक है, तो नेशनल पार्क कब बना था, 1983। ठीक है, मैं बोल रहा हूँ उस पर ध्यान देना, यहाँ पर समझ में नहीं आया। तो 1983 में राष्ट्रीय उद्यान बना था। ठीक, ये याद रखना, क्योंकि ये दो डेट्स रहेंगी, क्योंकि एक टाइगर प्रोजेक्ट में शामिल कब किया वो वाली, और एक राष्ट्रीय उद्यान कब बना था, ये दोनों डेट्स याद रखना, क्योंकि छह नेशनल पार्क है उन, उनको क्या टाइगर प्रोजेक्ट में शामिल किया गया था। ठीक है, टाइगर प्रोजेक्ट क्या होते हैं, नेशनल पार्क क्या, वो नेशनल पार्क क्या होते हैं, इन सब क्या होते हैं, इनका वीडियो मैंने बना के डाल दिया है। ठीक है, तो जाके देख लेना।
ठीक, तो इनकी तो डेट से याद रखना है, कब बना था, तो उन्नीस सौ तिरासी में बना था राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, सीधा क्वेश्चन बनता है कि पेंच राष्ट्रीय उद्यान कब बना था, उन्नीस सौ तिरासी में। और दूसरा क्वेश्चन क्या बनेगा, इसे टाइगर प्रोजेक्ट में कब शामिल किया गया था, उन्नीस सौ बानवे में। ठीक है, उन्नीस सौ बानवे में शामिल किया गया था, ये याद रखना, दो क्वेश्चन बनेंगे। ठीक, ठीक है, आगे समझो, इस क्षेत्र को मोगली लैंड के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, एग्जाम में पूछा जाता है क्वेश्चन, मोगली लैंड किस क्षेत्र को बोलते हैं या ये मोगली लैंड किस नेशनल पार्क में है, तो पेंच नेशनल पार्क में मोगली लैंड। ठीक है, सो मोगली की जंगल बुक, बुक जो है मूवी, ठीक है, मूवी जो है मोगली लैंड, वो इसी पेंच राष्ट्रीय उद्यान से जो एरिया है उसी से लिया, यहीं से लिया गया है। ठीक है, वो वाला क्षेत्र, ठीक, मोगली लैंड, इसे आज मोगली लैंड के नाम से भी जानते हैं पेंच राष्ट्रीय उद्यान में। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। ठीक है, इसको याद रखना। ठीक, तो जंगल बुक किन की थी, तो रूडयार्ड किपलिंग की थी। ठीक, तो ये क्वेश्चन नहीं बन जाता है, बहुत सी बार भी आपने पूछ लिया है कि जो मोगली लैंड है, ठीक है, जंगल बुक वो किसकी मूवी थी, तो वो रूडयार्ड किपलिंग के डायरेक्टर थे। ठीक, तो इतना याद ना रखो तो कोई बात नहीं, लेकिन मोगली लैंड याद रखना कहाँ पर है, तो पेंच राष्ट्रीय उद्यान में याद रखना। तो जंगल बुक विषय का जो विषय था इसी मोगली लैंड से लिया गया था। ठीक है, जंगल बुक, ठीक, तो इसी मोगली लैंड से लिया गया था, तो ये याद रखना मोगली लैंड कहाँ पर है, पेंच राष्ट्रीय उद्यान में। मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये यहाँ से क्वेश्चन बनता है। ठीक है, तो याद रखना। आगे देखो, अब इसकी लोकेशन देख लो, छिंदवाड़ा, ये देखो ग्रीन कलर का दिख रहा है, छिंदवाड़ा पेंच, पेंच राष्ट्रीय उद्यान। ठीक है, लोकेशन याद रखना। ठीक, लोकेशन से जल्दी याद होते हैं और ज्योग्राफी में लोकेशन मोस्ट इम्पोर्टेंट रहती है। ठीक, जब तक तो लोकेशन मालूम नहीं है तो कुछ मतलब नहीं है ज्योग्राफी का। ठीक है, तो पेंच राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है, छिंदवाड़ा में। ठीक, इससे पहले अपन ने कान्हा भी देख लिया था मंडला में। ठीक है, सिवनी बालाघाट। ठीक, और देखो पेंच छिंदवाड़ा, ठीक है, यहीं पर है, देखो लोकेशन। ठीक, तो इसकी लोकेशन देखना कहाँ पर है। ठीक है, तो छिंदवाड़ा में। आगे देखो, इसमें क्या है, राष्ट्रीय उद्यान में दो प्रकार के गिद्ध पाए जाते हैं, तो ये भी क्वेश्चन बन जाता है। ठीक है, एक है किंग वल्चर एवं एक वाइट ब्रेंट वल्चर। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं।
पूछ लिया जाएगा कि किंग वल्चर एवं व्हाइट ब्रेंट वल्चर किस राष्ट्रीय उद्यान में या किस नेशनल पार्क में पाए जाते हैं, तो पेंच राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं, ठीक है, याद रखना। और इसका एक फैक्ट क्या है, इस नेशनल पार्क में कृष्ण मृगों की संख्या सर्वाधिक पाई जाती, तो ऐसे भी क्वेश्चन बन जाता है। जैसे बाघों की संख्या कहाँ पर पाई जाती थी, बांधवगढ़ में, ठीक है, सबसे घनत्व उसका बाघों का घनत्व वाला जो नेशनल पार्क था वो बांधवगढ़ था, ठीक। ऐसे ही कृष्ण मृगों की संख्या सर्वाधिक कहाँ पर पाई जाती है, वो पाई जाती है पेंच में। और कान्हा किस लिए पाई जाती है, वारासिंगा की, ठीक है, जनसंख्या, ठीक, जो इसकी संख्या रहती है वो सर्वाधिक पाई जाती है, तो याद रखना ये क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। तो इसकी लोकेशन याद रखना कहाँ पर है, ठीक। और क्या है इसमें, कब ये बना था, तो उन्नीस सौ तिरासी, ये याद रखना, ठीक है। टाइगर प्रोजेक्ट में कब शामिल किया गया था, उन्नीस सौ बानवे में। इसका अन्य नाम इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी पार्क कब चेंज किया गया, दो हज़ार दो, ठीक। छिंदवाड़ा जिले में। मोगली लैंड कहाँ पर है, वो पेंच राष्ट्रीय उद्यान में, ठीक। तो इसके ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, तो इनको याद रखना, ठीक है। जितने भी इसमें फैक्ट डाले गए हैं वो सब इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, ठीक। इनकी लोकेशन याद रखना, पेंच राष्ट्रीय उद्यान छिंदवाड़ा, ठीक। और किंग वल्चर एवं व्हाइट ब्रेंट वल्चर और कृष्ण मृगों की संख्या सर्वाधिक पाई जाती है, ठीक है। तो आज अपन ने क्या फिनिश कर लिया, पेंच राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। अब अगला नेशनल पार्क है उसको अपन समझेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।